BBC Duniya में आज देखिए, धरती को बचाने के लिए एकजुट हो रहे हैं कई देश। दुनिया में कुदरती आपदाओं की मार भारत को भी झेलनी पड़ सकती है मुश्किलें। एक महीने बाद क्लाइमेट चेंज पर होने वाली है संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष कॉन्फ्रेंस। क्या निकलेगा इससे उपाय? BBC Duniya में आपका स्वागत है, मैं हूं Vidit Mehra. क्लाइमेट चेंज के बुरे असर की बात होगी कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। इटली के मिलान में क्लाइमेट एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग ने निकाली सैकड़ों युवाओं के साथ रैली। कहा, युवा देख चुके हैं राजनेताओं के झूठे वादे। मिलान में मौजूद हैं कई देशों के नेता जो कर रहे हैं अगले महीने होने वाले क्लाइमेट समिट की तैयारी। वैज्ञानिकों ने चेताया, पेड़ों की ज्यादा कटाई से तेजी से खत्म हो सकते हैं अमेज़न के जंगल, बढ़ेगी गर्मी और होगी कम बारिश। अब ब्रिटेन से आने वाले यात्रियों को 10 दिन का आइसोलेशन करना होगा, आरटीपीसीआर टेस्ट जरूरी। अमेरिका की एक फार्मा कंपनी ने किया कोविड की नई दवा बनाने का दावा। 18 महीने बाद खोली जा रही है ऑस्ट्रेलिया में सीमा और महीनों बाद देश वापस आ सकेंगे कई लोग। एक महिला के रेप और हत्या के आरोप में लंदन के एक पुलिस अधिकारी को दी गई उम्र कैद की सजा। जज ने कहा, पुलिस अधिकारी ने किया अपने पद का गलत इस्तेमाल। 33 साल की सारा एवरार्ड का मार्च में किया गया था अपहरण। और दिखाएंगे कैसे प्यार पाने की चाहत में लोग ले रहे हैं लव कोचिंग का सहारा। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। बेमौसम गर्मी और बरसात भारत के कई इलाकों को परेशान कर रहा है, तो बाढ़ और बारिश से लोगों की जान जा रही है। दुनिया में कहीं जंगलों की आग कहर बरपा रही है तो कहीं ग्लेशियर पिघल रहे हैं, समंदर का जलस्तर बढ़ रहा है। दुनिया को इस मुश्किल से बचाने के लिए दुनिया के बड़े नेता क्या मंथन कर रहे हैं, क्या नए उपाय ढूंढे जा रहे हैं, इन सब की चर्चा आज कवर स्टोरी में। ठीक एक महीने के बाद दुनिया के एक सौ छियानवे देशों के नेता ब्रिटेन के ग्लासगो में एक अहम जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के लिए जुटेंगे। सम्मेलन का मकसद है जलवायु परिवर्तन और समुद्र के बढ़ते जल स्तर, एक्सट्रीम वेदर जैसे पर्यावरण के बदलाव के असर को सीमित करने के लिए एक्शन प्लान पर राजी होना। भारत के लिए भी क्लाइमेट चेंज बड़ी समस्या बन रहा है। क्लाइमेट चेंज की स्टडी करने के लिए बनाए गए संयुक्त राष्ट्र के विशेष पैनल के मुताबिक भारत समेत पूरे दक्षिण एशिया में आने वाले सालों में मौसम बेहद गर्म होगा। कई हिस्सों में ज्यादा बारिश होगी और बाढ़ आएगी। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक दक्षिण पश्चिमी मानसून की वजह से पिछले तीन महीनों में 400 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। ग्लासगो में होने वाले इस सम्मेलन को cop26 कहा जा रहा है क्योंकि ये यूएन क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस का 26वां सम्मेलन है। इसके मेजबान ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने इस आयोजन को मानवता के लिए एक टर्निंग पॉइंट बताया है।
We will see desertification, drought, crop failure, and mass movements of humanity on a scale not seen before. Not because of some unforeseen natural event or disaster, but because of us, because of what we are doing now. And our grandchildren will know that we are the culprits.
उधर बढ़ता तापमान अपना असर छोड़ रहा है। इस साल अमेरिका और पश्चिमी कनाडा में पारा 50 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया। रूस में गर्मी ने 120 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया। यूरोप के में जंगल धधक उठे, यहां तक कि सर्द अंटार्कटिका भी चढ़ते पारे का गवाह बना। लगातार बढ़ती तपिश ग्लेशियर्स को पिघला रही है। इससे समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है और तटीय इलाके डूब रहे हैं। सूखा बढ़ रहा है। इस साल अमेरिका की एक चौथाई से अधिक जमीन पर सूखा पड़ा और गंभीर जल संकट सामने आ गया। इसकी वजह से अमेरिका और कनाडा के जंगलों में आग भड़कने के मामले बढ़े। तुर्की, साइबेरिया और कई जगहों पर यही तस्वीर नजर आई। वैज्ञानिकों और पत्रकारों के एक स्वतंत्र संगठन क्लाइमेट सेंट्रल के मुताबिक पश्चिमी अमेरिका में जंगलों की इस आग का दायरा 70 के दशक के मुकाबले सात गुना बढ़ गया है। इसलिए ग्लासगो में दुनिया भर के नेता इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे कि साल 2015 के ऐतिहासिक पेरिस जलवायु समझौते के बाद जो कुछ हासिल किया गया है, क्या वो काफी है। पेरिस समझौते में वैश्विक तापमान में बढ़ोतरी को 2 डिग्री सेल्सियस से कम रखने और 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखने पर सहमति बनी थी, लेकिन कई विशेषज्ञों का कहना है कि ये कोशिशें नाकाफी साबित हुई हैं और ग्लोबल वार्मिंग 3 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकती है। अब वैज्ञानिक चाहते हैं कि दुनिया भर में कार्बन उत्सर्जन में वर्ष 2030 तक 45% की कटौती की जाए और साल 2050 तक कार्बन उत्सर्जन को शून्य कर दिया जाए। जीवाश्म ईंधनों का इस्तेमाल कार्बन उत्सर्जन की एक बड़ी वजह है, लेकिन भारत जैसे तेजी से विकसित हो रहे देश अपनी जबरदस्त ऊर्जा जरूरतों को कार्बन उत्सर्जन में कटौती करते हुए किस तरह पूरा करेंगे? देखिए बीबीसी संवाददाता रजनी वैद्यनाथन की ओडिशा से ये रिपोर्ट।
भारत की कोयला खदानें इस बड़े देश को चलाने में एक अहम भूमिका निभाती हैं। देश का दो तिहाई से ज्यादा ऊर्जा उत्पादन अभी भी इसी पर निर्भर है। कोयले की बढ़ती मांग को देखते हुए देश आने वाले वर्षों में दर्जनों खदानों की या तो योजना बना रहा है या निर्माण कर और विस्तार कर रहा है। साथ ही कोयले का आयात भी जारी है। भारत पर अपने कार्बन उत्सर्जन को रोकने का भी दबाव है, लेकिन कोयले के इस्तेमाल को रोकना फिलहाल आसान नहीं है।
देश में प्रदूषण की एक बड़ी वजह है ये कोयला, ईंधन के सबसे बुरे साधन में से एक। लेकिन इन लोगों के लिए रोजगार का एक प्रमुख साधन भी यही है, जो भारत के सबसे गरीब वर्गों में से एक है।
India cannot live without coal.
भारत कोयले के बिना नहीं रह सकता। हमारा देश एक विकासशील देश है। कोयला भारतीयों के लिए प्रमुख संसाधनों में से एक है। यदि हम बाहरी देशों के दबाव में कोयला उत्पादन बंद कर दें तो फिर हम अपनी रोजी रोटी कैसे चलाएंगे?
Can we maintain our livelihood?
सवाल ये भी है कि भारत 130 करोड़ से ज्यादा की आबादी की ऊर्जा जरूरतों को कैसे पूरा कर सकता है। मध्यम वर्गीय परिवारों में इसकी मांग सबसे ज्यादा है। हालांकि औसत भारतीय अभी भी ब्रितानी या अमेरिकी लोगों की तुलना में बहुत कम ऊर्जा का उपयोग करते हैं। भारत पहले से ही सौर जैसे स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ रहा है। विशेषज्ञों का कहना है कि देश को रिन्यूएबल एनर्जी पर स्विच करने के लिए और अधिक निवेश की जरूरत है।
Most aggressive renewable energy,
भारत ने पहले ही दुनिया के कुछ सबसे ताकतवर रिन्यूएबल एनर्जी लक्ष्य निर्धारित कर लिए हैं। जितनी तेजी से हम सौर, हवा और बायो एनर्जी में निवेश करेंगे, उतनी ही तेजी से हम पुराने ऊर्जा स्रोतों से दूर जा सकते हैं।
shifting away from the older energy infrastructure.
लेकिन उसके लिए जरूरी है कि हम इन समुदायों तक पहुंचे, जहां आज भी ईंधन के लिए बेहद पुराने साधनों का इस्तेमाल किया जाता है। जमुना उन लाखों भारतीयों में से एक है जो आज भी बिजली जैसी मूलभूत सुविधाओं से वंचित है।
तो नुकसान होता है तो हम लोग क्या करेंगे, तो खाएंगे कैसे हम लोग? गैस चूल्हा है तो तब ना बना के खाना खाएंगे। कोयला तो जलाना पड़ेगा, लकड़ी जलाना पड़ेगा, तो कैसे खाना बना के खाएंगे? कोयला नहीं जलाएंगे तो। यहाँ बिजली का प्रॉब्लम है, कोई जो पानी का प्रॉब्लम है, लाइन का भी प्रॉब्लम है। करना पड़ता है तो जो।
यहाँ के लोग उन चीजों के लिए तरसते हैं जिसे अब पश्चिमी देशों में लोग ज्यादा तवज्जो भी नहीं देते। भारत एक प्रगतिशील देश जरूर है, लेकिन कोयले की खपत को देखते हुए कार्बन उत्सर्जन में अपने निर्धारित लक्ष्य तक पहुंचना एक बड़ी चुनौती है।
भारत के पड़ोसी मुल्क चीन की भी यही दुविधा है। दुनिया में जलने वाले कुल कोयले का आधा चीन में जलता है। हालांकि चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने पिछले सप्ताह संयुक्त राष्ट्र महासभा में दिए अपने भाषण में एक बड़े बदलाव का ऐलान किया।
中国将力争二零三零年前实现碳达峰，二零六零年前实现碳中和。这需要付出艰苦努力，但我们会全力以赴。中国将大力支持发展中国家能源绿色低碳发展，不再新建境外煤电项目。
वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दिखाएंगे ब्रिटेन में सुरक्षा की बहस छेड़ने वाले मामले में आया फैसला।
और ऑस्ट्रेलिया में खुल रहे हैं कोविड की वजह से 18 महीने से बंद बॉर्डर। दिखाएँगे दोनों कहानियाँ एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूँ Vidit Mehra. लंदन के एक पुलिस अधिकारी को एक महिला के रेप और हत्या के आरोप में उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। जज ने कहा कि वैन कुजेंस नाम के इस पुलिस अधिकारी ने अपने पद का गलत इस्तेमाल किया। तैंतीस साल की सारा एवरार्ड का मार्च में दक्षिण लंदन की एक गली से अपहरण कर लिया गया था। जाँच से यह भी पता चला कि दोषी ऑफिसर वैन कुजेंस और पाँच दूसरे पुलिस अधिकारी एक व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल थे और महिला विरोधी चैट करते थे। उन पाँच अधिकारियों के खिलाफ भी जाँच चल रही है।
सारा एवरार्ड की हत्या के बाद ब्रिटेन में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं और इन प्रदर्शनों में लोगों का गुस्सा साफ देखा जा सकता है। उनके हत्यारे को सजा सुनाते वक्त अपराध को बेहद गंभीर और वीभत्स करार दिया गया। कार्रवाई के दौरान सारा का पूरा परिवार वहाँ मौजूद था। एक बयान में उनकी माँ ने कहा कि वो पूरी तरह से टूट चुकी हैं। जाहिर है उनके पूरे परिवार के लिए ये बेहद मुश्किल समय रहा है। हत्या के दोषी वेन कूजेंस को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। वो शख्स जिसने एक पुलिस अधिकारी के रूप में अपनी ड्यूटी की आड़ में सारा एवरार्ड को एक दोस्त के घर से लौटते समय गली में जबरन उठा लिया। पाँच मिनट से भी कम समय तक चली बातचीत में उसने अपना वारंट कार्ड दिखाया और कोविड प्रतिबंधों का हवाला देकर सारा एवरार्ड को हथकड़ी लगाकर उसे अपने साथ गाड़ी में बिठा लिया। वहाँ मौजूद चश्मदीदों ने इस सोची समझी किडनैपिंग की पूरी वारदात अपनी आँखों से देखी। पहले उन्हें लगा कि वेन कूजेन एक पुलिस अधिकारी हैं जो बस अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन बाद में वेन ने सारा को एक सुनसान इलाके में ले जाकर पहले उनका रेप किया, फिर हत्या कर दी। एक सीसीटीवी में देखा गया कि बाद में वो अपना दैनिक जीवन जारी रखते हुए पास की एक कॉफी शॉप पर हॉट चॉकलेट ऑर्डर कर रहा था। पुलिस ने पूछताछ की तो उसने बेगुनाही का नाटक किया, लेकिन तब तक वो सारा की लाश को ठिकाने लगा चुका था।
Do you know Sarah? I don't know. Okay. Do you know where Sarah is? No.
सजा के दौरान वेन कूजेंस सिर झुकाए बैठा था, लेकिन सारा एवरार्ड के परिवार ने अपना बयान देते समय उसे उनकी तरफ देखने के लिए कहा। इस हत्या ने एक परिवार को तोड़कर रख दिया।
I'm deeply ashamed,
मुझे बहुत शर्म आती है। मैं बहुत गुस्से में हूँ। लोगों को और महिलाओं का पुलिस पर से विश्वास हिल चुका है।
certainly between.
अपने नजदीकी लोगों के बीच सारा हमेशा एक मासूम लेकिन तेज दिमाग की लड़की के रूप में याद की जाएँगी, जो एक ऐसे व्यक्ति की क्रूरता की शिकार हो गई जिसने अपने पद का फायदा उठाया था।
कोरोना महामारी की वजह से 18 महीने से बंद ऑस्ट्रेलिया के बॉर्डर अब खोले जा रहे हैं। संक्रमण बढ़ने की वजह से पिछले साल सीमाएँ बंद कर दी गई थीं, पर अब ऑस्ट्रेलिया के लाखों लोग देश से बाहर जा सकेंगे और पैंतालीस हजार लोग जो ऑस्ट्रेलिया से बाहर फंसे हुए हैं वो अपने घर वापस आ पाएंगे। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने इसकी घोषणा की और कहा कि जिन लोगों का पूरी तरह से टीकाकरण हो चुका है उन्हें ऑस्ट्रेलिया आने जाने के लिए किसी की इजाजत की जरूरत नहीं होगी।
It's time to give Australians their lives.
ये ऑस्ट्रेलिया के लोगों को उनकी ज़िंदगी वापस देने का वक्त है।
We've saved lives, saved lives, but we must work together to ensure that Australians can reclaim the lives that they once had in this country.
हमने लोगों की ज़िंदगी बचाने की कोशिश की, लेकिन अब वक्त आ गया है कि यहाँ के लोगों को पहले जैसा जीवन मिले।
अब इस फैसले के क्या मायने हैं, ऑस्ट्रेलिया से बता रही हैं बीबीसी संवाददाता शाइमा खलील।
You know, and if you're an Australian stranded overseas for the last 18 months or so, this is really the news that you want to wake up to.
अगर आप ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं, 18 महीने से देश से बाहर फंसे हैं, तो ये अच्छी खबर है।
And of course, Australian citizens here in the country after uh, 18 months of isolation.
वो राज्य जहां 80 फीसदी लोगों का टीकाकरण हो चुका है, वहां अंतर्राष्ट्रीय सीमा खोली जा रही है।
The, de- the detail really hinges on vaccination rates, Samantha.
मैं इस वक्त न्यू साउथ वेल्स में हूँ। ये वो राज्य है जहां दूसरे देशों से लोग वापस आ रहे हैं और यहाँ के लोग भी बाहर आ जा सकेंगे।
Those states that reach more than 80% vaccination rates will be allowed to open their international borders.
उन्हें सिर्फ सात दिन तक घर पर क्वारंटीन रहना होगा।
And as far as the numbers uh, go, New South Wales, where I am,
यूरोपीय देश पुर्तगाल में भी कोविड से जुड़ी पाबंदियां हटाने की तैयारी हो रही है। यहां के लगभग चौरासी फीसदी लोगों का टीकाकरण हो चुका है, इसलिए घर से काम करना और सड़क पर मास्क पहनने के नियम भी अब जरूरी नहीं है। उधर मॉरिशस में भी वैक्सीन की दोनों डोज ले चुके लोगों के लिए सीमाएं खोल दी गई हैं। महामारी से पहले यहां लगभग 15 लाख लोग हर साल घूमने आते थे, पर कोविड की वजह से यहां की अर्थव्यवस्था को झटका लगा है। यहां आने वाले सैलानियों को कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी। सीरिया की बात करें तो सीरिया के उत्तरी इलाके में कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है। सेव द चिल्ड्रन संस्था ने अपील की है कि दुनिया को इस हालात से मुंह नहीं मोड़ना चाहिए। और अब बात भारत की। भारत में आज कोरोना के मामले बढ़े। एक दिन में कोरोना वायरस के 26,727 मामले सामने आए हैं। अब भी ज्यादातर मामले केरल से आ रहे हैं। वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दिखाएंगे लव पार्टनर ढूंढना कैसे बन गया है अरबों डॉलर का बिजनेस। तो लव की बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Vidit Mehra. कई लोग पार्टनर की तलाश के लिए नए तरीके अपनाने लगे हैं और कई लोग तो लव कोचिंग की क्लासेस भी ले रहे हैं। ऐसे में लव कोचिंग का बिजनेस दुनिया में 22 अरब डॉलर का कारोबार बन गया है। बीबीसी संवाददाता मेघा मोहन 30 साल की उम्र की महिलाओं के एक ऐसे ही सेमिनार में गईं।
मेरी पांच बहनों में सबसे बड़ी है और अपने बहनों के उलट उन्होंने अब तक शादी नहीं की है।
आपके आसपास के सभी लोग उम्मीद करते हैं कि अगर आप अपने परिवार में सबसे बड़े हैं तो सबसे पहले शादी भी आपकी ही होनी चाहिए।
हम सफर ढूंढने का जिम्मा मैरी ने अपने हाथों में लिया, जिसके लिए उन्होंने एक लव कोचिंग क्लास में दाखिला लिया।
What you take in is what you give out. Well, allow me to invite you on a journey.
लव कोचिंग की ये क्लास अफ्रीका के सबसे मशहूर love coach Robert Burale host कर रहे हैं।
What do you think the women are hoping to get from this course?
They want to meet somebody.
वो किसी ऐसे व्यक्ति से मिलना चाहती हैं जो उनके साथ हमेशा के लिए रहेगा, लेकिन कई ऐसे भी हैं जिनका दिल टूटा है और वो जवाब चाहती हैं। अगर विनम्रता से बताऊं तो मेरे बिजनेस का मकसद कड़वी सच्चाई को सामने लाना है।
It's called the naked truth.
Robert Burale के कोर्स की कीमत 50 अमेरिकी डॉलर। ये मैरी का हफ्ते भर का वेतन है। अगर यही कोर्स अमेरिका में होता तो हजारों डॉलर लगते।
So today,
तो आज हम आप महिलाओं से रिश्तों के मसले पर बात करेंगे। आप इसलिए अकेली नहीं हैं क्योंकि कोई पुरुष आपके साथ नहीं है, बल्कि आप सिंगल अपनी गलतियों की वजह से हैं।
because of your own mistakes.
कार्यक्रम जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, रॉबर्ट ने मैरी को स्टेज पर बुलाया, जहां मैरी ने अपनी मौजूदा जिंदगी पर पिछले टूटे रिश्ते के असर के बारे में बात की।
मैंने इतने सालों से किसी को डेट नहीं किया क्योंकि मैं हर दूसरे पुरुष को जज करती थी।
Why?
आपने क्यों डेट नहीं किया? आप क्या सोच रही थीं?
मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ऐसा लगा जैसे कि मैं ठीक नहीं हूँ।
Based on what the
मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप ये समझ गई होंगी कि पहले आदमी ने आपसे जो कहा था वो बातें उसने आपको नीचा दिखाने के लिए कही थीं। वो बातें असल में सच नहीं हैं, बल्कि उसने आपको अपने स्तर तक गिराने के लिए ये बातें कही थीं।
to their level.
इंटरनेशनल कोचिंग फेडरेशन के मुताबिक साल 2015 से डेटिंग और लाइफस्टाइल कोचिंग उद्योग की लोकप्रियता और बिजनेस दोगुना हो चुका है, उन ऑनलाइन ग्राहकों की बदौलत जो शायद एक जीवन साथी से कहीं ज्यादा आत्मसम्मान की तलाश में हैं।
दरअसल इस कोर्स से सबसे अहम सीखने वाली बात यह है कि आप खुश रहें। किसी को प्यार करने से पहले खुद को प्यार करें।
वैसे पूरी दुनिया में डेटिंग ऐप्स का बिजनेस पिछले एक साल में 20 प्रतिशत बढ़ा है। और कार्यक्रम में आज बस इतना ही। आपसे मुलाकात होगी सोमवार को रात 10 बजे। तब तक अपना ख्याल रखिए।